प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ बुधवार को प्रदेश कांग्रेस कार्यालय पहुंचे, जहां उन्होंने मुंगावली से भाजपा के कद्दावर नेता राव यादवेंद्र सिंह यादव को कांग्रेस की सदस्यता दिलाई। गौरतलब है कि राव यादवेंद्र सिंह यादव के पिता तीन बार मुंगावली से विधायक रह चुके हैं। ये चुनाव के पहले भाजपा के लिए बड़ा झटका है। यादव को कांग्रेस की सदस्यता दिलाने के बाद कमलनाथ ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार तरह तरह की घोषणाएं करके प्रदेश की भोली भाली जनता को प्रलोभन देते हैं। अठारह साल में उन्होंने मध्य प्रदेश को धोखा दिया है। उनकी विकास यात्राओं का भी विरोध हुआ है और छिंदवाड़ा आकर अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं, लेकिन मैं इस तरह की भाषा का प्रयोग नहीं करता। मैंने भी कहा है कि मैं बेरोजगारी, महिलाओं पर हो रहे अत्याचार को गाड़ूंगा और इनको अब बहनें याद आ रही हैं। हम बहनों को हर महीने पंद्रह सौ रूपए महीने और पाँच सौ रूपए में गैस देंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। बीजेपी बौखलाई हुई है। मध्य प्रदेश का मतदाता सच्चाई का साथ देंगे, भविष्य को सुरक्षित रखेंगे।
अब छह सात महीने बचे हैं चुनाव में। शिवराज सिंह ये सोचते हैं कि इन घोषणाओं से मध्य प्रदेश की साधारण सरल स्वभाव की जनता को वह गुमराह कर पाएंगे और घोषणाएं और तरह तरह के प्रलोभन देना हर शासकीय क्षेत्र होए, नौजवानों के लिए होए, पर ये अठारह साल में जिस तरह इन्होंने धोखा दिया है, जिस तरह ये अठारह साल का जवाब दे पाए, विकास यात्रा निकाली थी एक सौ साठ विधानसभा सीटों में, उस विकास यात्रा का विरोध हुआ। और छिंदवाड़ा आते हैं तो कहते हैं मैं कमलनाथ की राजनीति को, कमलनाथ के भविष्य को गाड़ दूंगा, कहते हैं मैं कमलनाथ का अंत करूंगा। मैं ऐसी भाषा का उपयोग नहीं करता। मैंने तो कहा कि गाड़ने की बात करते, हाँ मैं भी गाड़ूंगा, मैं बेरोजगारी को गाड़ूंगा, मैं महिला के अत्याचारों को गाड़ूंगा, मैं भ्रष्टाचार को गाड़ूंगा। ये जो राजनीतिक स्तर में ये आ रहे हैं, आ, बड़ी दुख की बात है कि जो इतने वरिष्ठ मुख्यमंत्री हैं, अठारह साल या लगभग अठारह साल मुख्यमंत्री रहे। मैंने तो कहा ये जो महिलाओं, इनको आप बहनें याद आई हैं, पहले ये मामा बनते थे, किसान के बेटे बनते थे। किसान के बेटे जब बने, सबसे ज्यादा आत्महत्या देश भर में मध्य प्रदेश में हुई। मामा बनते थे, सबसे ज्यादा अत्याचार महिलाओं पर हुआ, हमारे आदिवासियों पर हुआ। ये हमारे केंद्र के जो आंकड़े हैं, मैं उस आधार पर ये कह रहा हूं। मैंने कहा है कि जहां तक बहनों का प्रश्न है, हमारा हम बहनों को पंद्रह सौ रुपए हर महीने देंगे और जहां गैस सिलेंडर की बात है, मैं उस दिन नरसिंहपुर में था, सबने मांग उठाई, जो ये मांग उठाई कि पांच सौ रुपए में हम पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर देंगे। इसमें कोई शक नहीं कि कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। बीजेपी बौखलाई हुई है, कार्यकर्ता से लेके मुख्यमंत्री तक ये बौखलाए हुए हैं, इनके विधायक बौखलाए हुए हैं, <clears throat> क्योंकि ये जनता का चेहरा देख के, आज जनता का चेहरा देख के जहां हर वर्ग मध्य प्रदेश का परेशान है, ये ये फैसला मध्य प्रदेश का छह सात महीनों में होने वाला है। मुझे मैं संतुष्ट हूं मध्य प्रदेश के मतदाताओं से कि ये मध्य प्रदेश के भविष्य को सुरक्षित रखेंगे, सच्चाई का साथ देंगे। आज प्रश्न पार्टी या उम्मीदवार का नहीं है, आज प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के मतदाताओं को ये तय करना है कि कौन से पटरी पर वो मध्य प्रदेश को ले जाना चाहते हैं।
E M S T V के लिए हेमंत माली के साथ वीडियो जर्नलिस्ट देवेंद्र माली की रिपोर्ट।